हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बिहार से संबंधित सौ महत्वपूर्ण प्रश्न बताऊंगा जो परीक्षा में आने की संभावना इससे काफ़ी रहेगी। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें, जो तो आपको परीक्षा में गलत होने की संभावना कम रहेगी। पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली आगे जो वीडियो डालूंगा उसका मैसेज आपके पास चला जाएगा। तो शुरू करते हैं। तो 201 से शुरू है ये। तो बिहार राज्य में सिंचाई का सर्वाधिक प्रयोग किया जाने वाला साधन कौन सा है? तो कौन सा है ये? नलकूप है। पूछा जाएगा कि सबसे ज़्यादा प्रयोग कौन होता है, तो नलकूप का। 202 में देखते हैं, बिहार की कुल सिंचित भूमि का कितना प्रतिशत भाग नहरों द्वारा सींचा जाता है? तो नहरों द्वारा कितना होता है? 30%। बिहार में कुल सिंचित भूमि का कितना प्रतिशत भाग नलकूपों द्वारा सींचा जाता है? तो पैंसठ परसेंट हो गया नलकूपों द्वारा, और कितना था ये? तीस परसेंट हो गया आपको नहरों द्वारा। बिहार में कोसी परियोजना के निर्माण का श्री गणेश कब हुआ, शुरुआत इसका कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौवन में। 205 नंबर, मेढक परियोजना किन दो राज्यों की परियोजना है? तो मेढक परियोजना पूछ सकता है परीक्षा में। तो मेढक परियोजना है जो कि बिहार और उत्तर प्रदेश की परियोजना है। बिहार में नहरों द्वारा सिंचाई किस भाग में अधिक होती है? तो गंगा का उत्तरी मैदान में। 207 नंबर, हिंदुस्तान फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के अधीन नगरों में से कहाँ उद्योग स्थापित किया गया है? तो कहाँ है? बरौनी में। 208 नंबर, बिहार में 250 से अधिक बीड़ी बनाने के कारखाने, परंतु सिगरेट का विशाल कारखाना एक ही स्थान पर है, वह कहाँ है? शाहपुर में। बिहार का एकमात्र तेल शोधन कारखाना किस स्थान पर है? तो बरौनी में है। 210 देखते हैं, बिहार के किस नगर में बिहार स्टेट स्कूटर्स लिमिटेड की स्थापना की गई? तो फतुहा। 211 नंबर देखते हैं, सत्रहवीं शताब्दी में बिहार में सोने की खानें कहाँ स्थित थी? तो पटना में। 212 नंबर, बिहार में रेल परिवहन का शुभारंभ कब से माना जाता है? 1860 से अठारह सौ बासठ तक। बिहार राज्य की प्रथम रेलवे का नाम क्या था? तो ईस्ट इंडिया रेलवे। दो सौ चौदह नंबर, बिहार में प्रथम रेल लाइन का निर्माण किस स्थान के मध्य हुआ? तो किडल से आसनसोल। बिहार में कई रेलवे द्वारा रेल परिवहन संपन्न होता है, केवल एक को छोड़कर, वह कौन है? तो मध्य पूर्व रेलवे, जो कि यहाँ से नहीं होता है। और बिहार में गुजरने वाले राष्ट्रीय मार्ग नंबर दो, जिसको ग्रैंड ट्रंक रोड भी कहते हैं, का निर्माण किसने करवाया था? तो शेरशाह सूरी। बचपन का नाम क्या था इनका? फरीद खान था। ग्रैंड ट्रंक रोड का नाम बदलकर क्या रखा गया था? गया है शेरशाह सूरी मार्ग। 218 नंबर। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में जनसंख्या घनत्व कितना? 1106। इसमें दशमलव लग गया, लेकिन 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर हो जाएगा। एक किलोमीटर में 1106 व्यक्ति। बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? तो आठ है। बिहार के किस वर्ष दूरदर्शन का केंद्र स्थापित हुआ? तो 1978 में। बिहार में किस नगर में दूरदर्शन का प्रथम केंद्र स्थापित हुआ था? तो मुजफ्फरपुर में। नेपाल जाने के लिए बिहार के किस हवाई अड्डे का सर्वाधिक प्रयोग होता है? तो रक्सौल। 223 नंबर। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में साक्षरता का प्रतिशत क्या है? तो 61.8 परसेंट। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 1917 में। बिहार में सबसे पहले स्थापित विश्वविद्यालय का नाम क्या है? तो पटना विश्वविद्यालय। बिहार का सबसे पुराना चिकित्सा महाविद्यालय कौन सा? पटना मेडिकल कॉलेज, पटना। दो सौ सत्ताईस नंबर देखते हैं। बिहार में सर्वप्रथम किस स्थान पर कृषि विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था? तो समस्तीपुर। दो सौ अट्ठाईस। बिहार में शिक्षा का स्तर कैसा है? तो मध्यम स्तर का है। दो सौ उनतीस। बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र बिहार बंधु था। इसका प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ था? तो अठारह सौ चौहत्तर में। बिहार से प्रकाशित हिंदी मासिक बालक किस नगर से प्रकाशित होता है? तो पटना से। दो सौ इकतीस नंबर देखते हैं। गुरु प्रसाद सेन द्वारा बिहार के अंग्रेजी समाचार पत्र द बिहार हेराल्ड का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ था? तो 1875 में। दो सौ बत्तीस नंबर, बिहार राज्य में किस बैंक की स्थापना सर्वप्रथम हुई? तो इलाहाबाद बैंक की। दो सौ तैंतीस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो पटना। बिहार राज्य में किस बैंक की सर्वाधिक शाखाएं? तो भारतीय स्टेट बैंक। मैथिली भाषा किस जिले की प्रमुख भाषा है? तो दरभंगा। 236 नंबर देखते हैं। मागधी भाषा किन जिलों में बोले जाने वाली बोली जाती है? तो गया पटना। दो सौ सैंतीस नंबर, बिहार में बोली जाने वाली किस भाषा को संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया है? तो मैथिली। महालया का बिहार में क्या तात्पर्य है? पितृपक्ष। बिहार का विश्वविख्यात पशु मेला कौन सा है? सोनपुर का मेला, जिसे हरिहर का मेला भी कहते हैं। वैशाख पूर्णिमा के दिन बिहार में कौन सा पर्व मनाया जाता है? तो बुद्ध जयंती।
दो सौ इकतालीस नंबर, फाग राग का सृजन बिहार में किसने किया था? महाराजा नवल किशोर सिंह। दो सौ बयालीस, बिहार में लगनी राग किस अवसर पर गाया तो बिहार विवाह उत्सव पर गाया जाता है। बिहार के प्रख्यात गायक रजा शाह ने किस नए यंत्र का शुभारंभ किया था? तो ठाट का। दो सौ चौवालीस, बिहार के किस पर्यटन स्थल पर गर्म जल के स्रोत है? तो राजगीर में। अफगान बादशाह शेरशाह सूरी का मकबरा बिहार के किस नगर में है? तो सासाराम में। दो सौ छियालीस देखते हैं। 2001 से 11 के दशक में बिहार की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही? तो पच्चीस दशमलव चार ज़ीरो परसेंट, ये पूछ सकता परीक्षा में। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो मुंगेर है। बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? पटना। बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? शिवहर। दो सौ पचास। बिहार राज्य हस्तकरघा एवं हस्तशिल्प हस्तशिल्प कला निगम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौहत्तर में। भारत का कौन सा प्रख्यात राष्ट्रीय मार्ग बिहार से होकर गुजरता है? तो ग्रैंड ट्रंक रोड। बिहार की द्वितीय राजभाषा क्या है? उर्दू। प्रशासनिक दृष्टिकोण से बिहार को कितने प्रमंडल और जिलों में बांटा गया? नौ प्रमंडल और अड़तीस जिले। दो सौ छप्पन नंबर। बिहार के बरौनी विद्युत उत्पादन में कुल कितना उत्पादन क्षमता है? तो 500 मेगावाट। बिहार के कांटी में कितना है? तो 400 मेगावाट इसका उत्पादन क्षमता है। बिहार में गैर परंपरागत कितनी निधि की आवश्यकता है ऊर्जा के लिए? 2011-17 में 1450 करोड़। और 12 से 17 के लिए गैर परंपरागत ऊर्जा के लिए कितना निर्धारित किया गया है? कुल कितनी बिहार के सरकारी क्षेत्र में? तो 1170 करोड़ रुपया। बिहार के निजी क्षेत्र के लिए गैर परंपरागत ऊर्जा के लिए 2011-17 के लिए कितना हो जाएगा? 780 करोड़। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान चावल उत्पादन बढ़ाने के लिए किन किन जिलों को शामिल किया गया? अररिया, पूर्वी चंपारण, दरभंगा, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर और सुपौल। दो सौ बासठ नंबर देखते हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के तहत गेहूं के उत्पादन को बढ़ाने के लिए बिहार के किन किन जिलों को चयनित किया गया? तो अररिया, औरंगाबाद, भोजपुर, गोवा, गोपालगंज। बिहार में परंपरागत ऊर्जा के लिए कितने मेगावाट का लक्ष्य रखा गया? अड़तीस सौ बावन मेगावाट। भारत में औसत प्रति व्यक्ति की बिजली की खपत 813, बिहार में औसत प्रति व्यक्ति बिजली की खपत 117 किलोवाट आवर। बिहार में वर्षा के औसत दिनों की संख्या कितनी हो जाएगी? बयालीस पॉइंट एट, दो सौ सड़सठ। लिंगानुपात बिहार में कितना है? नौ सौ तैंतीस। दो सौ अड़सठ देखते हैं। बिहार में 2011 में कुल जनसंख्या कितना मिलियन? तो दस दशमलव चार, एक सौ चार मिलियन हो गया, तो दस करोड़ से ज़्यादा हो गया। बिहार कृषि के लिए जीडीपी का योगदान 2009-10 में कितना हो जाएगा? इक्कीस दशमलव तीस हो जाएगा। सेवा क्षेत्र में कितना हो जाएगा जीडीपी का? चौहत्तर परसेंट।
2011 में पुरुष साक्षरता दर कितना हो गया? तिहत्तर दशमलव तीन चार परसेंट। गंगा के उत्तरी भाग में काप मिट्टी और बालू से निर्मित मिट्टी को क्या कहा जाता है? तो दियारा। दो सौ अठहत्तर नंबर देखते हैं। दियारा भूमि के बारे में कौन सा वाक्य सही है? उबड़ खाबड़ मैदान होता है। दो सौ उनासी। बिहार की सर्वाधिक ऊंची चोटी का कौन सी है? सोमेश्वर पहाड़ी। शिवालिक श्रेणी का निर्माण किस युग में हुआ था? तो केनोजोइक युग में या सिनोजोइक युग में। बिहार में मैदान की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी? साठ मीटर से 120 मीटर। बिहार का अक्षांशीय विस्तार कितना है? चौबीस डिग्री बीस दस से सत्ताईस डिग्री इकतीस पंद्रह। बिहार राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? चौरानवे एक सौ तिरसठ है किलोमीटर, तो चार एक सौ चौरानवे दशमलव एक छः लाख हेक्टेयर। दो सौ चौरासी। बिहार राज्य की भौगोलिक आकृति किस प्रकार की दृष्टिगत होती है? तो आयताकार होती। बिहार राज्य की समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है? तिरपन मीटर या एक सौ तिहत्तर फीट। किस समूह की चट्टानें सीमेंट उद्योग के लिए चूना पत्थर प्राप्त होता है? तो धारवाड़ समूह। उच्चावच एवं धरातलीय रूप के आधार पर बिहार को कितने रूप में बांटा जाता है? तो तीन भागों में। किस श्रेणी के सर्वोच्च चोटी की ऊंचाई 880 मीटर? तो सोमेश्वर श्रेणी। दो सौ नवासी। बिहार में पाई जाने वाली भूगर्भिक संरचना को कितने भागों में विभाजित किया गया? तो चार। हरिहा या दून गति की कितनी घाटी की कितनी ऊंचाई है? तो 240। बिहार समुद्र से किस मार्ग द्वारा जुड़ा हुआ है? तो गंगा हुगली से। दो सौ बिरानवे। बिहार के मैदानी भाग का क्षेत्रफल कितना लगभग? पैंतालीस हजार वर्ग किलोमीटर। टाल की मृदा बिहार के किस भाग में मिलती है? तो गंगा नदी के दक्षिणी भाग में। बिहार में कौन सी जलवायु पाई जाती है? तो उपोष्णीय मानसूनी भी होती। दो सौ पंचानवे। बिहार में औसत तापमान कितना है? बत्तीस डिग्री सेल्सियस। बिहार का सर्वाधिक वर्षा वाला राज्य जिला कौन सा है? किशनगंज। सर्वाधिक ठंड वाला जिला गया। और सर्वाधिक आर्द्रता वाला स्थान कौन सा है? किशनगंज। बिहार में औसत वार्षिक वर्षा कितनी सेंटीमीटर होती है? तो 112। और लास्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य को कहाँ के मानसून से वर्षा प्राप्त होती है? तो बंगाल की खाड़ी। तो ये हो गए महत्वपूर्ण सौ प्रश्न, और आगे भी सीरीज इसके जारी करूँगा। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और इस चैनल पर आपको बिहार से संबंधित खासकर बहुत सारे आपको वीडियो मिलेंगे जो बी पी एस सी तिरसठवीं के लिए काफ़ी उपयोगी होगी, आप उसे भी देख सकते हो। करेंट अफेयर्स भी जनवरी से मई तक तो फुल डाला हुआ है, हर महीने का संपूर्ण करंट अफेयर्स है, तो आप देख सकते हैं। तो धन्यवाद।